Hello friends, this is Rahul, welcome to JRF DREAMERS. So friends, आज की जो वीडियो है आप सभी के लिए एक स्पेशल वीडियो होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे unit wise e books for NTA UGC NET commerce exam. So friends, अगर यूनिट वाइज बुक्स की बात करें तो इसके रिगार्डिंग मैं ऑलरेडी आपके साथ टू वीडियो शेयर कर चुका हूं, जिसमें मैंने कुछ फिजिकल बुक्स के बारे में बात करी थी। हालांकि थी तो ये भी यूनिट वाइज, लेकिन इन बुक्स को आप बुक स्टोर से जाकर कलेक्ट कर सकते थे। लेकिन वीडियोस पोस्ट करने के बाद कुछ स्टूडेंट्स की क्वेरीज आई कि सर अगर हम एक बुक लेने जाएंगे तो वो हमें 300 टू 400 की मिलेगी, और अगर हम 10 की 10 यूनिट्स की लेंगे तो वो जो एक्सपेंस है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, जिसको हर एक स्टूडेंट अफोर्ड नहीं कर पाता। बात बिल्कुल सही थी। इसी का अल्टरनेट सॉल्यूशन प्रोवाइड करने के लिए आज मैं आपको कुछ ई-books प्रोवाइड करूंगा, वो भी यूनिट वाइज होगी और बेस्ट बुक्स होगी। बेस्ट बुक का मतलब जो आप पेपर फर्स्ट की बुक पढ़ते हो वो पियर्सन पब्लिकेशन की है। तो आज भी जो बुक्स मैं आपको रिकमेंड करूंगा उसमें से जो मोस्टली बुक्स पाएंगी वो सारी की सारी पियर्सन पब्लिकेशन की ही हैं, और ये आपको फ्री में मिल जाएंगी। लेकिन कहाँ मिलेंगी, कैसे मिलेंगी और क्या-क्या कंटेंट होगा, इस चीज़ को जानने के लिए आप पूरी वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। जरूर आज की वीडियो जो है आपके लिए एक हेल्पफुल वीडियो साबित होने वाली है। सो फ्रेंड्स, गैरिसन ने कहा है जो बुक होती है वो एक गिफ्ट है जिसको आप बार-बार ओपन कर सकते हैं, और ये बिल्कुल सही बात है। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है मैं आपको लाइक और कमेंट करने के लिए नहीं कहूंगा, लेकिन शेयर करने के लिए जरूर कहूंगा, क्योंकि आज भी बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके पास अच्छा कंटेंट ना होने की वजह से वो अपने एग्जाम को क्लियर नहीं कर पाते। तो मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर एक स्टूडेंट के पास एक अच्छा कंटेंट तो अवेलेबल होना ही चाहिए। ओके, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ PDF भी मिलती रहेंगी और साथ में प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी मिलते रहेंगे। जैसे जैसे मैं वीडियोस अपलोड करता हूँ जिस भी टॉपिक की, उस चीज़ के रिगार्डिंग आपको जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है वो सारे आपको टेलीग्राम चैनल पर ही मिल जाएंगे। ओके, चलिए सबसे पहले जो बुक है वो है यूनिट फर्स्ट की business environment and international business की। बुक कौन सी है? बुक है हमारी international business environment and operations. तो ये जो बुक है ये कौन से पब्लिकेशन की है? ये पियर्सन पब्लिकेशन की है। काफी बेस्ट बुक है। अब इस बुक के अंदर आपको कौन-कौन सा कंटेंट देखने को मिलेगा? देखो, सबसे मेन बात यह है कि ये जो बुक है ये NTA UGC NET commerce exam के रिगार्डिंग डिजाइन नहीं की गई है। इसमें से आपको अपना कंटेंट देखना पड़ेगा। आपको सिलेबस लेना है, सिलेबस से अपने कंटेंट को मैच करना है कि कौन-कौन सा कंटेंट बुक के अंदर अवेलेबल है। हर एक चीज अवेलेबल होगी ऐसा मैं नहीं कह रहा, 70 टू 80% आपको सिलेबस देखने को जरूर मिल जाएगा इन बुक्स के अंदर। जैसे कि देखिए इसका कंटेंट है, इस बुक्स में आपको क्या-क्या मिलेगा, जैसे कि कल्चर के बारे में, बिजनेस का कल्चर जो है, गवर्नमेंट लीगल सिस्टम है, इकोनॉमिक सिस्टम, मार्केट मेथड्स हैं, इसके बाद ट्रेड प्रोटेक्शन है, trade and, uh, factors mobility theory है, इकोनॉमिक इंटीग्रेशन कोऑपरेशन है। तो हर एक चीज आपसे रिलेट नहीं रखती है, लेकिन आपको सिलेक्ट करना है कि आपके जो सिलेबस है उससे कौन-कौन से टॉपिक्स रिलेट रखते हैं। और जब आप इन टॉपिक्स को पढ़ेंगे ये आपको काफी डीप में मिलेंगे, जहां से क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आते हैं, क्योंकि आपको पता है कि आप जो पैटर्न है वो चेंज हो चुका है NTA का। अब क्वेश्चंस प्रॉपर कंसेप्ट से आस्क किए जाते हैं, जिसने कंसेप्ट को डीप पढ़ रखा है वही उसको अटेम्प्ट कर सकता है। तो इसलिए मैं आपको बुक्स रिकमेंड कर रहा हूं ताकि आप डीप डाउन जाकर कंसेप्ट को अंडरस्टैंड कर सकें। इसी वे में है आपके पास strategic for international business, evaluation of countries for operations, modes of trading internationally, मतलब काफी सा-, सारे टॉपिक्स, मोस्टली टॉपिक्स आपको कवर अप हो जाएंगे। ये थोड़ा सा कंटेंट मैंने आपको बताया है, इसी तरह इसमें काफी सारे टॉपिक्स आपको दे रखे होंगे जो आप देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट बुक है हमारी अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग की। तो अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग की जो बुक है वो मैनेजमेंट एंड कॉस्ट अकाउंटिंग है, ठीक है। काफी सारे इसके ऑथर्स हैं जिन्होंने इस बुक को राइट डाउन करा है। अब इसमें कंटेंट कौन-कौन सा मिलेगा? इसमें कंटेंट आपको देखने को मिलेगा क्या, accountant role in the organisation, job costing system, process costing system, cost allocation, cost allocation joints, cost situations, cost volume profit relationship जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग है, प्राइसिंग है, कैपिटल इन्वेस्टमेंट डिसीजन है, उसके बाद हमारी motivating budget and responsibility accounting है। तो ये सारे टॉपिक्स हमारे पैटर्न से रिलेट रखते हैं, एनटी एग्जाम से रिलेट रखते हैं, ये सारे आपको देखने को मिलेंगे इस बुक के अंदर। इसके बाद हम थर्ड अगर यूनिट की बात करें बिजनेस इकोनॉमिक्स की, तो इसकी जो बुक है वो है इंट्रोडक्टरी इकोनॉमिक्स, जिसमें आपको माइक्रो और मैक्रो दोनों बुक मिल जाएंगी, माइक्रो भी होगी और मैक्रो भी होगी, ठीक है। कंटेंट क्या होगा, तो कंटेंट में आपको सारा कुछ मिल जाएगा जितना भी हमारा होता है। कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की बात करी जाए, demand and law of demand की बात करी जाए, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की बात करी जाए, मोस्टली कंटेंट आपको मिल जाएगा। बुक्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं। मेन बात यह है, ये जो बुक्स हैं काफ़ी एमबी की हैं, मतलब हंड्रेड प्लस एमबी की आपको काफ़ी सारी बुक्स देखने को मिलेंगी। तो पहले आप कंटेंट जान लेना, अगर आपको लगे कि आपके लिए हेल्पफुल है तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो मैं मेरा अकॉर्डिंग तो आपको कर लेनी चाहिए। इसके बाद है यूनिट फोर बिजनेस फाइनेंस। तो अगर बिजनेस फाइनेंस की बात करें तो ये जो बुक मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, जो मैं प्रोवाइड करूंगा, वो है इंट्रोडक्शन टू फाइनेंस। तो इस बुक में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, तो कंटेंट जो है इसका financial environment, money and monetary system, bank and other financial institution, federal reserve system, policy makers, saving and investment process, interest rate, time value of money, securities and market. तो मोस्टली कंटेंट इसमें कवर अप आपका हो जाएगा। ओके, इसके अलावा अगर कोई सेकेंडरी बुक मुझे मिलती है मैं आपको वो भी प्रोवाइड कर दूंगा, टेलीग्राम चैनल पर ही वो प्रोवाइड कर दूंगा मैं आपको, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट यूनिट है हमारी unit five business statistics, most important unit है। इसके लिए जो बुक है वो है स्टैटिस्टिक्स फॉर बिजनेस। अब इसमें क्या-क्या कंटेंट मिलेगा, तो इसमें आपको कंटेंट मिलेगा using graphic to describe data, numerical measure to describe data, elements of chances probability methods, discrete probability distribution, continuous probability distribution, जहां से हमको क्वेश्चन हमेशा देखने को मिलता है, कॉन्फिडेंशियल इंटरवल एस्टिमेशन, ये हमारा पार्ट नहीं है, confidential interval estimation, hypothesis test of a single population. तो हाइपोथेसिस टेस्टिंग से हमें डेफिनेटली क्वेश्चन देखने को मिलता है, स्पेसिफिक फॉर पेपर फर्स्ट और paper two both. Two population hypothesis है, तो काफी कंटेंट हमारा मैच होता है हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग।
तो इसका ये कंटेंट और भी है। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं unit six human resource management. तो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट की जो बुक है वो पियर्सन पब्लिकेशन की है, बेस्ट बुक है। इसमें आपको कौन कौन सा कंटेंट देखने को मिलेगा? इसमें भी आपको काफ़ी सारा कंटेंट जो है, सिलेक्शन है, रिक्रूटमेंट है, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग है, परफॉर्मेंस मैनेजमेंट अप्रेजल है, ट्रेनिंग डेवलपमेंट है। तो मोस्टली सारा कंटेंट ही आपको अवेलेबल कराया जा रहा है इस बुक के अंदर। ओके, अब आप पढ़ना कैसे है आपको, देखो ये तो डेफिनेटली बात है कि जो फिजिकल बुक्स हैं और जो ई-books हैं इनका कभी भी कंपैरिजन नहीं कर सकते। फिजिकल बुक्स की तो कभी कोई रीस है ही नहीं, ठीक है। लेकिन अब एज एन अल्टरनेट सॉल्यूशन और आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है तो ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा। यूनिट सेवन बैंकिंग, तो जो इंट्रोडक्शन टू फाइनेंस है, बैंकिंग के टॉपिक्स आपको इसी बुक के अंदर मिल जाएंगे, काफ़ी सारे टॉपिक्स इसमें मिल जाएंगे। इसके अलावा मैंने काफ़ी सारे टॉपिक्स जो है इसी चैनल पर डाल भी रखे हैं, उनको भी आप रिकमेंडेशन में ले सकते हैं। ओके, और बैंकिंग के जो है मोस्टली अपडेटेड रहते हैं टॉपिक्स, तो आप उनको भी देख सकते हैं। इसके अलावा है यूनिट एट मार्केटिंग मैनेजमेंट, तो इसकी जो बुक्स है सबसे इंपॉर्टेंट बुक मैं कहूँगा फिलिप कोटलर की है और ये आपको ऑनलाइन अवेलेबल हो रही है। सबसे अच्छी बुक अब तक की जो मानी गई है मार्केटिंग मैनेजमेंट की वो फिलिप कोटलर की ही है। ओके, पियर्सन पब्लिकेशन की है, डेफिनेटली बेस्ट बुक है, सब कुछ अवेलेबल हो जाएगा इसी बुक के अंदर। Unit nine legal aspects of business, तो लीगल एस्पेक्ट्स ऑफ बिजनेस की बात करें तो जो बुक है वो पियर्सन पब्लिकेशन की है, मैनेजिंग द लॉ। इसके अंदर जो कंटेंट है वो सारा आपको मिल-, देखने को मिल जाएगा। मोस्टली कंटेंट जो है इसमें अवेलेबल करा दिया गया है। Discharge and breach, contractual defects, contractual remedies, special contract, sale of goods act, तो कंप्लीट इसमें आपको एक्ट मिलने देखने को मिलेगा इस बुक के अंदर। तो बेस्ट बुक है ये भी। इसके बाद है unit ten corporate tax planning. तो कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग की जो बुक है corporate tax and business tax procedure with case studies, तो ये बुक भी जो है काफ़ी बेस्ट बुक है, टैक्स मैन्स की बुक है।
तो फ्रेंड्स अब बात आती है कि आपको ये बुक्स मिलेंगी कहाँ पर, सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है। ओके, तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, कोई वेबसाइट पर विजिट करने की जरूरत नहीं है, ये सारे की सारी बुक्स जो हैं आपको टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करा दी जाएंगी। फर्स्ट फाइव यूनिट्स की आज अवेलेबल हो जाएंगी और जो नेक्स्ट फाइव यूनिट्स हैं वो आपको एक दो दिन में अवेलेबल करा दी जाएगी, क्योंकि काफ़ी सारी, अ, जो बुक्स हैं वो काफ़ी एमबी की हैं, मतलब हंड्रेड प्लस एमबी की मोस्टली बुक्स आपको देखने को मिलेंगी। इस करके जो है इनको ब्रेक कर कर ही प्रोवाइड कराया जाएगा। होप सो आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर आप UGC NET COMMERCE की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इन फ्यूचर आपको जो है सारे टॉपिक्स जो हैं चैनल पर भी देखने को मिलेंगे, यहाँ से भी आप प्रिपरेशन कर सकते हो। Okay, so thank you friends for watching.